अगर सर्दियों में आपकी स्किन टोन अनइवन होती जा रही है, टैनिंग बहुत ज़्यादा जमती जा रही है, आपकी स्किन काली पड़ती जा रही है, होठों के आसपास काली परत जम रही है जो कि साफ़ होने का नाम ही नहीं लेती है, या फिर उम्र बढ़ने के साथ स्किन पर डलनेस नज़र आ, आ रही है, जिद्दी दाग धब्बे बनते जा रहे हैं, स्किन लूज़ होती जा रही है, लटक रही है, चेहरे पे झुर्रियाँ, फाइन लाइंस की प्रॉब्लम बढ़ रही है। Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़ मैं आज आपके लिए एक ऐसी अमेजिंग रेमेडी लेकर आई हूँ जो आपकी इन सभी प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करेगी। इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद फर्स्ट एप्लीकेशन में ही बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेंगे, बहुत ही मैजिकल रिजल्ट मिलेंगे, आपकी स्किन का कलर फेयर हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी और मेरी यूट्यूब फैमिली बढ़ती चली जाएगी। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम इस रेमेडी को किस तरह से बनाएंगे। और फर्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है हमें लाल मसूर की दाल। तो गाइज़ लाल मसूर दाल का हमें यहाँ पे पाउडर चाहिए। इसके लिए आप इसे मार्केट से भी परचेज़ कर सकती हैं और आप घर पे भी मसूर दाल को पीस करके इसका पाउडर बना सकती हैं। मसूर दाल में पोषण का भंडार है और प्रोटीन भरपूर मात्रा में इसमें होता है। चेहरे में निखार बहुत ही गजब का ये लेकर आता है और हमारे चेहरे पे नेचुरल ग्लोइंग लेकर आता है। हमारे चेहरे पे अगर झाइयाँ हैं, कालापन है या झुर्रियाँ हैं या मुहासे के जिद्दी दाग धब्बे हैं तो उसे हटाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। मसूर दाल में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है। इन्हीं एंटीऑक्सीडेंट के कारण एजिंग और उम्र के संकेतों से ये मसूर दाल बहुत ही गजब से लड़ती है, जैसे कि फाइन लाइंस और झुर्रियाँ, और आपके चेहरे से फाइन लाइंस को, झुर्रियों को हटाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। आपकी स्किन को मुलायम बनाती है, चमकदार बनाती है, स्किन के कलर को हल्का करती है और आपको इवन टोन देती है। टैनिंग और काले धब्बे हटाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक बाउल में वन टीस्पून मसूर दाल का पाउडर ले लिया है। इसी के साथ हमें सेकंड इंग्रेडिएंट चाहिए चावल का आटा वन टीस्पून। चावल में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये हमारी स्किन को टाइट करता है और हमारी स्किन में गजब का कसाव लेकर आता है। चावल हमारी स्किन में निखार लेकर आता है और जिद्दी दाग धब्बों को कम करता है, स्किन को चमकदार बनाता है और हमारी स्किन से डेड सेल्स को रिमूव करता है। गाइस चावल में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ही भरपूर मात्रा में होती है जो कि हमारी स्किन से एजिंग को ख़त्म करती है। थर्ड इंग्रेडिएंट लेना है हमें गेहूं का आटा। वन टीस्पून ही हम गेहूं का आटा लेंगे और उसे इसमें ऐड कर देंगे। गेहूं का आटा क्या करता है? गेहूं का आटा हमारी स्किन से कालेपन को ख़त्म करता है, डेड सेल्स को रिमूव करता है और हमारी स्किन को फेयर बनाता है।
नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम शहद। वन टीस्पून हमें शहद लेना है और उसे भी इसमें ऐड कर देना है। शहद में एंटी एजिंग प्रॉपर्टी बहुत ही भरपूर मात्रा में, ये हमारे स्किन के हाइड्रेशन को मेंटेन करके रखता है। इसमें सिलिकॉन पाया जाता है जो हमारी स्किन को कसाव देता है और हमारी स्किन को टाइट करता है, हमारी स्किन से कालेपन को दूर करता है और स्किन में ग्लो लेकर आता है। अगला इंग्रेडिएंट लेना है हमें ग्लिसरीन। हाफ टी स्पून ग्लिसरीन लेंगे हम और इसमें ऐड कर देंगे। ग्लिसरीन आपकी स्किन में मॉइस्चर को लॉक करके रखता है, आपकी स्किन को नरिश करता है, आपकी स्किन में चमक लेकर आता है और आपकी स्किन से टैनिंग को, कालेपन को ख़त्म करता है, झुर्रियों को ख़त्म करता है। और इसी के साथ वन टीस्पून हमें लेना है दही। दही में लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है। ये आपकी स्किन के पीएच बैलेंस को मेंटेन करके रखता है, टैनिंग को ख़त्म करता है और पिगमेंटेशन, दाग धब्बों और टैनिंग को दूर करता है। खट्टा दही कमाल का काम करता है हमारे चेहरे पे, ओपन पोर्स को श्रिंक करता है, झुर्रियों को ख़त्म करता है, स्किन के पीएच बैलेंस को मेंटेन करके रखता है। अब सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक इसकी अच्छी कंसिस्टेंसी का हमें पैक तैयार करना है। तो गाइज़ यहाँ पे मुझे इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ठीक लग रही थी तो मैं यहाँ पे रोज़ वाटर को इसमें ऐड करूँगी, नॉर्मल कंसिस्टेंसी का पैक तैयार कर लूँगी। तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून रोज़ वाटर को इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रोज़ वाटर स्किन को रिलैक्स फील करवाता है और ये हमारी स्किन से पिगमेंटेशन और सन टैन को रिमूव करता है, ग्लोइंग लेकर आता है और हमारी स्किन पर वाइटनेस लेकर आता है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने इसे मिक्स कर लिया है और बिल्कुल नॉर्मल कंसिस्टेंसी का मैंने पैक बना के तैयार किया है। ये पैक ना तो ज़्यादा थिक है और ना ही ये पतला है, बिल्कुल मीडियम कंसिस्टेंसी का बन के तैयार हुआ है। अब हमें एक लास्ट इंग्रेडिएंट लेना है जो कि है बादाम का तेल यानी कि almond oil. One teaspoon almond oil को हम इसमें ऐड करेंगे। ये बादाम का तेल विटामिन ई से भरपूर होता है, इसे एंटी एजिंग ऑयल भी कहा जाता है। ये हमारी स्किन की फाइन लाइंस को, रिंकल्स को, झुर्रियों को हटाकर स्किन को ब्राइट करता है, एजिंग को ख़त्म करता है, डैमेज सेल्स को रिपेयर करता है, हमारी स्किन पर ग्लो लेकर आता है और हमारी स्किन से ड्राइनेस को ख़त्म करता है। तो यहाँ पे पैक बन के रेडी है। ये हमारी स्किन की हर तरह की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हमें इसे अप्लाई कैसे करना है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं अपने हैंड पे आपको अप्लाई करके बता रही हूँ। आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है सबसे पहले, फिर आपको इस पैक को लेना है और अपने पूरे फेस पे, गर्दन पे, हाथों पे आप इस पैक को लगा लीजिए। गाइज़ इस पैक को आप ब्रश की हेल्प से भी अपने पूरे फेस पे लगा सकते हैं और स्पून की हेल्प से भी आप इसे अपने पूरे फेस गर्दन पे अप्लाई कर सकते हैं। तो बस इस तरह से स्पून से आप इस पैक को लीजिए और अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लीजिए, आराम आराम से इसको लगा लीजिए।
और आपको फिर पंद्रह मिनट के लिए इस पैक को ऐसे ही छोड़ देना है। पंद्रह मिनट में ये पैक ऐसा गजब का आपके चेहरे पे वर्क करेगा कि आप देखकर हैरान हो जाएंगी। गाइज, इस पैक को बनाने के लिए हमने जो जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं ना, वो आपकी स्किन पर मैजिकल वर्क करेंगे और आपके स्किन पर अमेजिंग रिजल्ट देगा। गाइज, अभी विंटर सीजन के साथ साथ वेडिंग सीजन भी चल रहा है, तो आप इस पैक को ज़रूर बनाकर यूज़ कीजिए और आप अपने चेहरे पे देखेंगी कि आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा ग्लो कर रहा है। आपके चेहरे पे ये ब्लीच का काम भी करेगा, दाग धब्बों को भी दूर करेगा, आपके चेहरे पे गजब का ग्लो लेकर आएगा, डलनेस को दूर करेगा। पंद्रह मिनट में गाइज ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा, पूरा तो नहीं सूखेगा लेकिन ये आधा सूख जाएगा पैक। उसके बाद में आपको अपने हल्के हल्के हाथों से इसको रब करना है और सर्कुलर मोशन में रब करते जाना है। पाँच मिनट तक आपको इस तरह से इससे रब करना है। तो बस इस तरह से सर्कुलर मोशन में आपको पाँच मिनट तक रब करते हुए मसाज करनी है। ये आपकी स्किन पर माइल्ड स्क्रब का काम करेगा, आपके चेहरे से पिगमेंटेशन को दूर करेगा और जो जिद्दी दाग धब्बे बन गए हैं, जो कि हटने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, वो दाग धब्बे आपकी स्किन से ख़त्म हो जाएंगे। आपकी स्किन ब्राइटन होगी, वाइटन होगी और आपकी स्किन टाइट हो जाएगी, झुर्रियाँ आपकी स्किन से ख़त्म हो जाएगी, पिगमेंटेशन दूर हो जाएंगे, जो डार्क स्पॉट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लो करेगी और आपकी स्किन से ड्राइनेस बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। गाइज़, ये बहुत ही amazing all in one pack है। ये आपकी स्किन पर इंस्टेंट ग्लो और फेयरनेस प्रोवाइड करेगा। बस गाइज़, आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आपको एक हफ्ते तक यानी कि वन वीक तक आपको रेगुलर इस पैक को यूज़ करना है और उसके बाद में हफ्ते में दो बार आपको इस पैक को यूज़ करना है। गाइज़, इस पैक के फर्स्ट एप्लीकेशन से ही आपको इसके बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। ये पैक आपके चेहरे पर ग्लो को बढ़ाएगा, फेयरनेस को बढ़ाएगा। तो बस पाँच मिनट इस तरह से मसाज करने के बाद में अपने फेस को आपको वॉश कर लेना है। इसके बाद में गाइज़ आपको बादाम का तेल लेना है, थोड़ा सा अपनी हाथ पर, हथेली पर, और उसको हल्का हल्का रब करना है, अपनी हथेलियों को गर्म करना है और अपने पूरे फेस पे इसको लगा लेना है। अच्छे से इस ऑयल से अपने चेहरे को मसाज कर लेना है। I hope आपको ये रेमेडी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। गाइज़, इसी टाइप की अमेजिंग रेमेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से विज़िट कीजिए और वीडियोज़ को वॉच कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ गाइज़, आप बेल आइकन को प्रेस करना भूल जाते हैं तो आप बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँ तो आपके पास जल्दी से उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट और अमेजिंग रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।